Hey guys, कैसे हो आप सब? आशा करता हूं आप सभी एकदम अच्छे होंगे। और आज हम लोग maximum product subarray problem को सॉल्व करने वाले हैं। kadane's algorithm पे बेस्ड है, डीपी की एक प्रॉब्लम है। इससे पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने kadane's algorithm देखा था, वहां पे बोला जा रहा था कि एक एरे है और एरे में मुझे ऐसा सब एरे ढूंढना है such that sum of elements जो है वो मैक्सिमम हो जाए। यहाँ पे सिमिलर क्वेश्चन है, यहाँ पे बोला जा रहा है कि मल्टीप्लीकेशन ऑफ एलिमेंट मेरा मैक्सिमम हो जाए। तो वैसी ही प्रॉब्लम है, जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल वन देखते हैं, चार एलिमेंट है, टू थ्री माइनस टू और फोर। अगर मैं टू थ्री को साथ में लेता हूँ ऐसा सब एरे तो मुझे सिक्स आंसर देता है, थ्री माइनस टू को देता हूँ तो माइनस सिक्स देता है, माइनस टू और फोर को देता हूँ माइनस एट देता है। सबको अगर मैं लेता हूँ तो नेगेटिव की एक वैल्यू हो जाएगी। तो सबसे सही आंसर है मैं टू और थ्री को साथ में ले लेता हूँ, मुझे सिक्स आंसर मिल जाएगा। इस केस में देखते हैं, इस केस में माइनस टू को लेते हैं अकेला तो माइनस टू आंसर आएगा, माइनस टू और जीरो को लेते हैं तो जीरो आंसर आ जाएगा, जीरो और माइनस वन को लेते हैं तो भी जीरो आंसर आ जाएगा, और तीनों एलिमेंट को लेते हैं तो भी जीरो आंसर आ जाएगा। यानी मैक्सिमम मैं आंसर जीरो ला सकता हूं। तो सिंपल प्रॉब्लम है, जरा देखते हैं कि जो kadane's algorithm है और जो अभी की प्रॉब्लम है इन दोनों में कैसी सिमिलरिटी है, एल्गोरिथम वाइज कैसी सिमिलरिटी है, लॉजिक कैसे लगाएंगे और क्या चीजें थोड़ी डिफरेंट है। सबसे पहले तो हमें एक एरे गिवन होगी, तो एक एरे बना लें, बना लेते हैं। So array is equal to three comma two comma minus five then six and then minus two then eight. तो ये मेरी एरे हो गई। kadane's algorithm थी वो कहती थी कि मुझे चाहिए maximum subarray. तो maximum subarray का मतलब है कि मुझे एक ऐसा सब एरे चाहिए जिसका सम करने पे मुझे मैक्स आंसर मिल जाए। तो मैं क्या करता था, हर एलिमेंट पे जाके पहुंच जाता था। माइनस टू पे मैं पहुंच गया और मैंने इससे पूछा कि ये बताओ कि तुम कितने ऐसे सब एरे बना सकते हो। इसने कहा मैं तो ढेर सारी सब एरे बना सकता हूँ, सिंगल ये भी सब एरे है मेरा, ये सब एरे है मेरा, ये सब एरे है, ये सब एरे है और ये सब एरे है, यानी वन टू थ्री फोर फाइव, मैं फाइव सब एरे बना सकता हूँ। इनमें से जो मैक्सिमम है वो मैं देख लूंगा। ऐसे मैं एट से पूछूं, सिक्स से पूछूं, फाइव से, माइनस फाइव से पूछूं, टू से पूछूं, थ्री से पूछूं, सबसे पूछ लूं, सब अपने लेफ्ट में जा जाके जितनी सब एरे हैं पॉसिबल है बना के देख लेंगे और समय से जो मेरा मैक्सिमम होगा वो मेरा आंसर हो जाएगा। बट प्रॉब्लम है बिग ऑफ एन स्क्वायर की अप्रोच हो जाती है, जो कि हमें नहीं चाहिए, हमें चाहिए बिग ऑफ एन की अप्रोच। तो दूसरी अप्रोच हम लोगों ने देखी थी कि एक काम करते हैं, पिछली वैल्यू जो है वो कहीं सेव करा लेते हैं। कौन सी पिछली वैल्यू? तो जो पिछली वैल्यू हम लोग सेव कराने वाले वो ये है कि जो भी एरे ऑफ आईथ एलिमेंट है ये मैक्सिमम, मैक्सिमम कितना आंसर दे सकता है। जैसे मैं अगर थ्री से पूछूं, थ्री से पूछूं कि ये बताओ तुम मैक्सिमम कितना ऐसा सब एरे बना सकते हो, मैक्सिमम समेशन कितना दे सकते हो। ये सिंपली दिख रहा है यहाँ पे कि थ्री ना लेफ्ट में कोई एलिमेंट नहीं है तो इंडिविजुअल आएगा, थ्री दे देगा। मैंने टू से पूछा कि तुम कितना मैक्सिमम आंसर दे सकते हो, इसने कहा कि मैं अकेला तो टू आंसर दे ही रहा हूं, लेफ्ट वाला जो है मेरा जो कि थ्री है वो थ्री आंसर दे रहा है। इसका मतलब मैं लेफ्ट वाले का आंसर अगर इंक्लूड कर लूं तो मेरा आंसर टोटल फाइव हो जाएगा।
यानी मैं मैक्सिमम फाइव आंसर दे सकता हूँ। माइनस फाइव से पूछा गया, इसने कहा इंडिविजुअल अकेला मैं माइनस फाइव दे रहा हूँ, बट अगर टू के आंसर को इंक्लूड कर लूँ, क्योंकि इंक्लूड हो सकता है, सबेरे की बात हो रही है, तो लेफ्ट के जो आंसर हैं वो मैं साथ में इंक्लूड कर सकता हूँ। तो माइनस फाइव से पूछा गया तो इसने कहा रुको मैं टू से पूछता हूँ, टू मेरा आंसर फाइव दे रहा है, माइनस फाइव अकेला आता तो माइनस फाइव देता, बट अगर बगल वाले का आंसर इंक्लूड कर लिया जो कि पॉजिटिव का है तो बेहतर है पॉजिटिव के आंसर इंक्लूड कर लो ताकि रिजल्ट जो है वो बढ़ सके। तो minus five plus five zero हो जाता है। सिक्स से पूछा गया, इसने कहा कि ठीक है कुछ भी करो, अगर बगल वाला लेते हैं तो बगल वाला मैक्सिमम मुझे जीरो दे सकता है, मैं अकेला सिक्स हूं तो मैक्सिमम मैं सिक्स ही पा सकता हूं। माइनस टू से पूछा गया, इसने कहा अकेला मैं माइनस टू दूंगा अगर अकेला सवेरे आऊं, बट अगर मैं बगल वाले से पूछ लूं कि तुम मैक्सिमम कितना पा सकते हो, इसने कहा कि मैं मैक्सिमम सिक्स पा सकता हूं, तो इंक्लूड कर लो बगल वाले को भी, एट आंसर हो जाएगा, एट नहीं सिक्स माइनस टू ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे सिंपली फोर हो जाएगा। एट से पूछा गया, इसने कहा बगल वाले को इंक्लूड करता हूँ, पॉजिटिव का चार दे रहा है, यानी बगल वाले को इंक्लूड कर लो, मुझे मतलब नहीं है बगल वाला और कितनों को इंक्लूड कर रहा है, उससे मतलब नहीं है, मुझे मतलब है कि मैं बगल वाले को इंक्लूड कर लूंगा, बगल वाला कुछ भी करके पॉजिटिव आंसर दे रहा है, मैं बगल वाले को इंक्लूड कर लूंगा। सो एट प्लस फोर ट्वेल्व। तो अब इस जो मेरी जो नए एलिमेंट्स आए हैं इनमें से जो मैक्सिमम है वो मेरा आंसर हो जाएगा जो कि हमारा ट्वेल्व है। यानी यहां पे बोला जा रहा है कि मैं पहले क्या करूंगा, एक डीपी एरे बना लूंगा एन साइज का, जो कि यहाँ पे नीचे बन नहीं थी, जिनमें से हम लोगों ने मैक्सिमम आंसर ढूंढा था। सो मैं एन साइज का डीपी एरे बना लूंगा और मेरे पास एक एरे है जो मैं जिसमें एलिमेंट्स रखे हैं, ठीक है। मैं आईथ एलिमेंट पे जाऊंगा, एरे ऑफ आईथ एलिमेंट पे जाऊंगा और मैं पूछूंगा कि मुझे डीपी ऑफ आई की वैल्यू भी भरनी है, यानी जो एरे ऑफ आई है ये मैक्सिमम कितना आंसर दे सकती है, ये मेरा डीपी ऑफ आई में रखा होगा। तो मैं पूछूंगा डीपी ऑफ आई मैक्सिमम कितना आंसर दे सकता है। तो दो चॉइस हैं, चॉइस वन क्या है कि मैं पुराने वाले आंसर को इंक्लूड कर लूं, यानी DP of I minus one, यानी आई माइनस वन जो एलिमेंट है उसका मैक्सिमम कितना रखा होगा, DP of I minus one में रखा होगा। पुराने आंसर को अगर मैं करंट एलिमेंट में इंक्लूड कर लूं तो मेरे पास कुछ आंसर आएगा। अगर मैं करंट एलिमेंट को ऐसा इंडिविजुअल रखूं तो मेरा एक आंसर आएगा। दोनों में से जो मैक्स होगा ना वो डीपी ऑफ आई में चला जाएगा। ये थी मेरी kadane's algorithm. अब यहां पे हमें प्लस की जगह मल्टीप्लाई चाहिए। अब मल्टीप्लाई प्लस में क्या दिक्कत आ जाती है जरा देखते हैं। अभी तक तो सिमिलरिटी की बात हुई थी, अब देखते हैं डिफरेंस क्या हो जाता है। अगर मेरा एक माइनस थ्री है, एक मेरा माइनस टू है, एक मेरा माइनस फाइव है और एक मेरा माइनस वन है और देन मेरा टेन है। तो अगर मैं kadane's algorithm देखता कि मैक्सिमम सम किस में आता है तो मैक्सिमम सम तो इंडिविजुअल टेन को ले लो, वही मेरा मैक्सिमम सम आ जाएगा। पर जब बात आती है मल्टीप्लिकेशन की तो आपके पास कितना भी बड़ा निगेटिव नंबर हो, अगर उसमें से एक और निगेटिव नंबर मल्टीप्लाई हो गया तो पूरा रिजल्ट मेरा पॉजिटिव चला जाता है।
तो यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस है। मैंने अगर माइनस थ्री से पूछा कि तुम्हारा minimum answer sorry maximum answer कितना है, इसने कहा मैं मैक्सिमम माइनस थ्री पा सकता हूँ। माइनस टू से पूछा गया कि ये बताओ कि तुम मैक्सिमम कितना पा सकते हो, इसने कहा कि मैं अकेला आऊंगा तो माइनस टू आएगा, अगर मैं बगल वाले की हेल्प ले लूंगा जो कि माइनस थ्री है तो मैं प्लस का सिक्स पा सकता हूं, यानी माइनस थ्री माइनस टू को इंक्लूड कर लूं प्लस का सिक्स पा सकते हैं। इसका मतलब बगल वाले का मैक्सिमम एलिमेंट ही नहीं मिनिमम एलिमेंट भी हमारे लिए फायदेमंद हो सकता है। जैसे कि माइनस टू मेरा यहाँ पे आप देख सकते हो सिक्स दे रहा है। मैंने माइनस फाइव से पूछा कि तुम मैक्सिमम कितना पा सकते हो, इसने कहा अगर मैं बगल वाले की हेल्प लूं जो कि मैक्सिमम सिक्स दे रहा है तो मैं माइनस थर्टी पा सकता हूं। देखो यहाँ पे क्या हुआ, बगल वाला तो मेरा मैक्सिमम दे रहा था बट मल्टीप्लाई करने पे निगेटिव हो गया। तो यहाँ पे हमें सिर्फ मैक्सिमम एलिमेंट ही नहीं चाहिए, हमें मिनिमम एलिमेंट भी चाहिए, यानी हर आयत जो एलिमेंट है वो मिनिमम कितना बना सकता है। सपोज करो अगर मैंने यहाँ पे मिनिमम भी रखा होता तो क्या होता, अगर माइनस थ्री से मैक्सिमम कितना बना सकता है, मिनिमम कितना बना सकता है, maximum minus three, minimum suppose that minimum भी माइनस थ्री यहाँ पे, क्योंकि सिंगल एलिमेंट है मैक्सिमम भी उतना ही बनाएगा मिनिमम भी उतना ही बनाएगा। अब माइनस टू के पास पहुंचा, इसने कहा कि ठीक है मिनिमम मैं अगर इसको लेता हूं तो ये मेरा सिक्स ही बना पाएगा, तो मैक्सिमम भी सिक्स है और मिनिमम कितना आ सकता है, मिनिमम तब आ सकता है जब माइनस टू इंडिविजुअल ऐसा एलिमेंट आ जाए, यानी बगल वाले को इंक्लूड ना करे, तो मिनिमम का ये माइनस टू पा सकता है। माइनस फाइव से पूछा गया, इसने कहा कि जो बगल वाला है वो मैक्सिमम तो सिक्स दे रहा है, मिनिमम माइनस टू दे रहा है। एक काम करो दोनों चॉइसेस देख लो, अगर मैं बगल वाले का मैक्सिमम इंक्लूड करता हूं तो माइनस फाइव इंटू सिक्स ये हो जाएगा माइनस थर्टी, बगल वाले का मिनिमम इंक्लूड करता हूं तो minus five into minus two ये हो जाएगा प्लस का टेन, और अगर मैं कुछ भी इंक्लूड नहीं करता हूं तो हो जाएगा माइनस फाइव। तीनों में से कौन सा बेहतर है? तीनों में से जो मेरा मैक्सिमम है वो टेन है, और टेन कब मिल रहा है, जब ये माइनस फाइव इस निगेटिव एलिमेंट से मल्टीप्लाई हो रहा है, यानी मिनिमम एलिमेंट से मल्टीप्लाई हो रहा है। और यहाँ पे भी मुझे मिनिमम एलिमेंट भी रखना होगा। मिनिमम एलिमेंट कितना पा रहे हैं, मिनिमम एलिमेंट माइनस थर्टी पा रहे हैं, क्योंकि हो सकता है फ्यूचर में ये निगेटिव एलिमेंट किसी से मल्टीप्लाई होकर पॉजिटिव हो जाए, जैसे कि इस केस में माइनस वन से पूछा गया, इसने कहा पुराने वाले का निगेटिव अगर मैं इंक्लूड कर लूं तो मेरा प्लस का थर्टी हो जा रहा है, तो प्लस का थर्टी। और अगर मैं मिनिमम कितना आ सकता है, मिनिमम आ सकता है माइनस का टेन, जब पुराने वाले का मैक्सिमम यूज कर ले तो माइनस का टेन। अब मैं टेन के पास पहुंचा, इसने कहा मैक्सिमम यूज कर लो थ्री हंड्रेड आ जाएगा, मिनिमम यूज कर लो माइनस हंड्रेड आ जाएगा। तो हर केस में मुझे दो एरे बनानी है, अब एक मैक्सिमम के लिए एक मिनिमम के लिए। जल्दी से इसका कोड कर लेते हैं, कोड करते करते समझते हैं, और कुछ भी ना समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं ट्राई करूंगा आपका जवाब देने की। अब मेरे पास यहाँ पे एक एरे था, एन ले लेते हैं जो कि साइज ऑफ एरे होने वाला है। दो एरे बनाते हैं, एक mx का एक मिनिमम का, साइज एन रख देंगे, सब में जीरो भर दे रहे हैं, जीरो इंटू एन, ये mx के लिए एरे हो गई, mn के लिए एरे बना लेते हैं, ये हो जाएगा जीरो इंटू एन।
M M X of zero क्या होगा, यानी सिर्फ जीरोथ इंडेक्स की बात करूं तो जीरोथ इंडेक्स सिर्फ इंडिविजुअल अकेला आ सकता है, सो वो हो जाएगा array of zero. M N of zero भी एरे ऑफ जीरो हो जाएगा, दोनों सेम ही होने वाले हैं। अब जरा लूप चलाते हैं, for I in range, first index से लेके एन माइनस वन इंडेक्स तक ये लूप चलेगा। ठीक है, हर एलिमेंट में पहले एलिमेंट निकाल लेते हैं, एलिमेंट हो जाएगा एरे ऑफ आई। मेरे पास तीन चॉइसेस हैं हर एलिमेंट के लिए, पहला इंडिविजुअल है, दूसरा बगल वाले एलिमेंट का मिनिमम ले ले, तीसरा बगल वाले एलिमेंट का मैक्सिमम ले ले। चॉइस वन क्या कहता है, इंडिविजुअल है। चॉइस टू क्या कहता है, बगल वाले का मिनिमम ले ले, यानी ई वन लेफ्ट साइड वाले का, यानी लेफ्ट साइड वाला क्या है, लेफ्ट साइड वाला यानी आई माइनस वन इंडेक्स का मिनिमम ले ले, यानी minimum of I minus one ले ले। चॉइस थ्री क्या है, मैक्सिमम ले ले लेफ्ट वाले का, E L into M X of I minus one. तीनों में से तीनों में से मैक्स देख लेंगे, मिन देख लेंगे, क्योंकि हमें आईथ इंडेक्स के लिए भी तो एम एक्स और एम एन की वैल्यू भरनी है। सो एम एक्स ऑफ आई हो जाएगा maximum of C one comma C two comma C three. M N of I क्या हो जाएगा, एम एन ऑफ आई हो जाएगा minimum of C one comma C two comma C three. और जब ये लूप खत्म हो जाएगा तो मुझे एम एक्स में से जो मैक्स एलिमेंट है वो मेरा आंसर दे देना है, मैक्स मेरी जो एरे है वो मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब जरा रन कर लेते हैं। E one is not define, E one नहीं, यहाँ पे ई एल होगा, हर जगह ई एल होगा, हम लोगों ने गड़बड़ कर दी है। ठीक है, होती रहती छोटी मोटी गड़बड़ें। सिक्स आंसर आ रहा है, सबमिट कर देते हैं। सो हमारा सोल्यूशन सबमिट हो चुका है। स्पेस कितनी खा रहा है, अब यार ये स्पेस बिग ऑफ एन की खा रहा है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे देखो यार दो एरे यूज कर रहे हैं। बट अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आपको सिर्फ लेफ्ट वाले एलिमेंट का काम है, आपको पूरे एलिमेंट का काम नहीं है। तो एरे बनाने की क्या जरूरत है, क्या बिना एरे के भी कर सकते हैं, जरा देखते हैं। एम एक्स एम एन हटा दिया, ये दोनों भी हटा ही देते हैं, एरे की कोई जरूरत नहीं। अब मैं सारे एलिमेंट पे ट्रेवर्स करूंगा, एलिमेंट मेरा एरे ऑफ आई हो जाता है, और यहाँ पे C one is equal to choice one खाली एलिमेंट आ जाएगा। चॉइस टू कहता है एम एन में आ जाएगा, चॉइस थ्री क्या कहता है एम एक्स में आ जाएगा। ठीक है, और अब मुझे एम एक्स और एम एन की वैल्यू वापस से अपडेट करनी है। सो एम एक्स हो जाएगा maximum of C one. Okay, मैं यहीं चेंज कर देता हूं, आ, इसको हटाते हैं और इसको हटा देते हैं। ये एम एक्स हो गया, ये मेरा एम एन हो गया, अब मेरा mx और mn मेरा हो गया, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे प्रॉब्लम फंसी कि मुझे जो मैक्स एरे है उनमें से जो ओवरऑल मैक्सिमम आंसर है वो मेरा आंसर हो जाएगा, बट यहाँ पे मैक्स वैल्यू तो हर बार चेंज हो रही है। तो एक काम करते हैं, एक आंसर नाम की वेरिएबल, आंसर नाम का वेरिएबल बना लेते हैं जिसमें स्टार्टिंग में फर्स्ट एलिमेंट रख लेते हैं, और जब भी मेरा कोई भी मैक्सिमम आंसर आएगा मैं जो आंसर है उसको अपडेट कर दूंगा। आंसर इज इक्वल टू कर दूंगा maximum of answer comma MX, यानी पूरे ट्रेवर्सल में जहां पे भी एमएक्स की वैल्यू मैक्सिमम आई होगी वो मेरा आंसर में भर जाएगा। और एट द एंड मैं रिटर्न कर देता हूं आंसर को। Now run code and now submit code. So हम टाइम ले रहे हैं बिग ओ ऑफ एन की, स्पेस ले रहे हैं बिग ओ ऑफ वन का, क्योंकि हम लोग यहाँ पे कोई भी एक्स्ट्रा एरे नहीं बना रहे हैं। सो ये हमारी प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम यहाँ पे मीडियम लेवल की थी, बट मुझे नहीं लगा ये मीडियम लेवल, मुझे तो बहुत आसान लेवल की प्रॉब्लम लगी। अगर आपको kadane's algorithm आता है तो आपको ये भी आता है। इसके बाद भी हम लोग एक दो प्रॉब्लम करेंगे जो kadane's algorithm पे बेस्ड हैं। अगर आपने ये प्रॉब्लम कर ली तो वो प्रॉब्लम कर लेंगे, वो प्रॉब्लम कर ली तो उससे आगे आने प्रॉब्लम कर लेंगे। सो डीपी ना ऐसा टॉपिक है जो सीरीज से चलता है, ऐसा नहीं आप बीच में आके बैठ गए और आप क्वेश्चन करने लगे तो आपसे क्वेश्चन बन जाएगा, आपको वो क्वेश्चन बहुत टफ लगेगा। बट आपको स्टार्टिंग के कॉन्सेप्ट पता है तो वो क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन आपके लिए बहुत आसान होने वाले हैं। तो हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ, तब तक के लिए be healthy and keep coding.